असलाम लेकूम, वेलकम बैक टू माई चैनल, गेट इन्फो टेग, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे के डिस्क्रिप्शन लिस्ट हम लोग किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं, लास्ट वीडियो में हम लोग ने सिंपल लिस्ट, अनॉडर लिस्ट और अॉडर अजिए ना, डेटा लिस्ट, डेटा टर्म और डेटा डिस्क्रिप्शन डेटा वो क्या होती है, तो उसके लिए आप लोग ये वला कोड जो है, इसको भी बश्यक लिखा रहने लिए, ताके चीजें क्लियर हो जाएं, यहां पर आपने क्या करना है, इसको में ज्यादा ज कर लेती हो ताके चीजें और आपको इसली समझ आजएं, यहां पर आप लोग उने लिखना है, डिस्क्रिप्शन लिस्ट, डिस्क्रिप्शन लिस्ट के लिए डिल लिखेंगे और लिखेंगे, ठीक है, तो जैसे मैंने डिल लिखा उसने स्टैक के अंदे कर दिया, आप ड लिस्ट है उसको आप डिस्क्रिप्शन में शो करा हो, देन आप इसको यूज करते हो, अब हमने टर्म को इना कोई रखेंगे, जो के लाइक टाइटल की तरह होती है, ठीक है, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, डि, टी, ओके, इसके बाद, यह है हमार पास डिस्क्रिप् इसके बाद, यह थी हमार पास एक टर्म जो के एक हेडिंग की तरह शो होगी, ठीक है, डिस्क्रिप्शन टर्म, अब क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन डेटा, डी, डी, जो के डी, डी से शो होता है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन डेटा के अंदर, अब आप लोग ना स्टू नौटी स्टूडन्ट ओके स्टूडन्ट यह स्टूडन्ट की डिस्क्रिप्शन है ठीक है और इसके बाद एक और मैं यहाँ लिख रहती हो दूसरी टर्म हम डिफाइन करते हैं यहाँ पे जो के है डी टी स्टूडन्ट थी यह टीचर आ गया यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते है मैडम हिना पीट्स अज ठीक है यह आपने यहाँ पे इसकी डिस्क्रिप्शन लिख दी यह है हमारे पाँ डिस्क्रिप्शन लिस्ट जो के अब आपको अभी दिखाते है इसका रिजल्ट ठीक है चंप्रॉल एस प्राइस करें ऐपने इन ब्राउजर यह यूजाँ सी हमारे पास यह होती है और हमारे पर जो description data होता है ना वो हमारे पर यह होता है जो भी आप यहां पर show करवा देंगे ठीक है तो यह था हमारा description list, description term और description data के बारे में होप सो आप लोगों को यह वीडियो पसंदा ही होगी मेरे चैनल को like कीजिए सबस्क्राइब, plasmi कीजिए और अपने friends के साथ share कीजिए Thank you so much